भाइक मेरे स्वागत आपका सर मेरे 2-3 सवाल है हम एक तो मैंने बताः था मैं आपको वो खा रही हूँ दो ती अभ मुझे सतरह तारिक में तीन महिने हो जाएंगे मैं गॉनद की लगोर्जा खा रही हूँ तो इसे मुझे बहुत आराम है और मैंने कहा था कि एक दो दाना निकलता रहता है अंगली के बीच में और एक मैं वो खा रही हूं नमक जैतुन और वो छैंची जो वाला चूरन साथ आपको पता होगा आपके आपको पता होगा आपके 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 बारे में पूछ रही है और एक उनका पेट फूलता है चिक खाना खती है ऐसे मूँ में पानी साथता है और उल्टी सी लगने को उते है लेगी लगती नहीं तो एलबलाइन नमबर पर बात रही थी उन्होंने तीन चीज बेजी उनके लिए चीज तो वे ले रही हैं तो वे कारी थी मैं अलबलाइन नंबर पर मेरी बात हो जा वो एड़ुटर मुझे रही थी खा की कोई डोक्टर उन्होंने बताया था उन्होंने शमान देख जा था तो भाइच जी मैं पूछ रहे हैं, मुझे जगे जगे अलके फुम्शी सी बनती हैं, फिर वे एक दो दिन में काली सी होके खीक हो जाती है तो क्या ये नमक जैतुन से ही हो रही है? नमक जैतुन तो इनको अच्छा कर देता है खुम्शी सी चाला, हाँ हाँ ही तो खुम्शाफ करता है और फाइदा भी बहुत हो सकता है और कुछ दिने आपको लेना पड़े खुम्शाफ करने वाली कोई भी दौईएं आप लेंगे तो आपको फाइदा मूम्किन है यह अच्छा काम कर रहा है तो इसे लीजे या किसी और के मश्वरे से भी डॉक्टर से भी दवाई ले सकते हैं, लेकिन अच्छा काम कर रहा है, बहन के लिए आपने सही दवाई ली हैं, गौन सिया अधा अधा गिराम दो बार दें, अपनी बहन को नड़ दवा ली, और गौ या जो उल्टी होने का सेंसेशन है वो खतम हो सकता है और नमक जैतुन अगर है तो वो छे चीजों के पौडर के साथ सौफ सौट जीरा अजवाय धनिया में थी इन छे चीजों का पौडर हमवजन लेकर यानि सब को सौ सो ग्राम लेकर पौडर बनाना एक चमच खाएं और ए गिलास पाने मिलाकर ये दिन भर में एक बार ये दो बार लिया करें आपकी बेहन का भी अच्छा होना मुम्किन है जे